नमस्कार दोस्तों, मैं ऋचा जैन आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Hindi With Richa में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारी बुक चल रही है हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बुक, और उसमें हमने कल रीतिकाल का प्रकरण एक कंप्लीट कर लिया था। आज हम अपना नया प्रकरण दो शुरू करेंगे। पहले मैं आपको बता देती हूँ रीतिकाल में कितने प्रकरण थे और क्या-क्या हमने पढ़ लिया था। यहाँ पर बात करते हैं रीतिकाल की, तो रीतिकाल में टोटल तीन प्रकरण है और प्रकरण एक हमने कल की क्लास में कंप्लीट कर लिया था। आज हम प्रकरण दो रीति ग्रंथकार कवि पढ़ना शुरू करेंगे। मैंने आपको कल भी बताया था और आज फिर बताती हूँ, जो प्रकरण दो और प्रकरण तीन है वे काफ़ी लंबे हैं, तो हमको धैर्य के साथ पढ़ना होगा। ये एक दिन में कंप्लीट होने वाले प्रकरण नहीं है। इस पर हमको प्रकरण दो में ही तीन से चार क्लास लगेगी, पाँच क्लास भी लग सकते हैं क्योंकि काफ़ी बड़ा ये प्रकरण है। देख लेते हैं सबसे पहले प्रकरण दो में हम क्या-क्या पढ़ने को हमको मिलेगा। अगर बात करते हैं प्रकरण दो की, तो प्रकरण दो में टोटल सत्तावन राइटर है, यानी कि फिफ्टी सेवन, और मैंने यहाँ पर सभी राइटर के नाम लिखे हैं। देख लेते हैं एक बार, चिंतामणि, बेनी, महाराज जसवंत सिंह। यहाँ पर जो रेड से मैंने मार्क किए हुए हैं वे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनकी हमें लाइन बाय लाइन इस बुक से पढ़नी होगी। और जो ये ब्लैक से मार्क किए हुए हैं इनके बारे में ये है कि एक एक दो दो पॉइंट है जो इम्पोर्टेंट है, जो मैं आपको नोट करवा दूंगी। तो जो रेड पेन से मार्क है वे इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, आप देख लीजिएगा। चिंतामणि, महाराज जसवंत सिंह, बिहारी लाल, मतीराम, भूषण, कुलपति मिश्र, सुखदेव मिश्र, कालिदास त्रिवेदी, नेवाज, देव, श्रीधर या मुरलीधर, सुरती मिश्र, श्रीपति। आगे बढ़ते आगे देखेंगे, आगे Das, Bhikhari Das, very very important, Toshnidhi, Rasleen, Duleh, Beni Bandijan, Beni Parveen, Padmakar, very important, Gaul कवि प्रताप शाही। ये जो मैंने अभी राइटर आपको पढ़े ये इतने इंपॉर्टेंट है कि हमको इनकी एक एक लाइन इस बुक से पढ़नी होगी। तो आज जो मैंने यहाँ पर रखे हैं, मैं आज आपको शुरू के बाईस राइटर करवाऊंगी। उसमें बिहारी लाल और देव आज नहीं करवाऊंगी क्योंकि बिहारी लाल और जो देव है वे काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो बिहारी लाल और देव को हम कल की क्लास में मैं एक क्लास रखूंगी जिसमें मैं आपको बिहारी लाल, देव और भिखारी दास करवाऊंगी, क्योंकि ये तीनों राइटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको मैं अलग से एक क्लास में करवाऊंगी। आज हम जो हमारे ये बाईस राइटर है इनको पढ़ना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर जो ये बुक है हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बुक। यहाँ पर ये प्रकरण दो शुरू होता है, रीति ग्रंथकार कवि। और सबसे पहले राइटर कौन से पढ़ने को मिलेगा हमें, चिंतामणि त्रिपाठी। उससे पहले ये दो लाइनें एक बार इनको भी पढ़ लेते हैं।
हिंदी साहित्य की गति का ऊपर जो संक्षिप्त उल्लेख हुआ उससे रीति काल की सामान्य प्रवृत्ति का पता चल सकता है। अब इस काल के मुख्य मुख्य कवियों का विवरण दिया जाता है, यानी कि अब हम जो ये रीति काल है इसमें जो मुख्य मुख्य कवि है उन सब के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं चिंतामणि को। यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, ये मैंने अपने ही बुक के पेज रखे हुए हैं ताकि जो इम्पोर्टेंट है वो इसमें पहले से ही मार्क है, तो आप एक बार देख लिए। इसलिए चिंतामणि त्रिपाठी शुरू करते हैं पढ़ना। ये तिकवापुर के रहने वाले और चार भाई थे, चिंतामणि, भूषण, मतिराम और जटाशंकर। मैं आपको बता दूं ये तीनों रीतिकाल के ही कवि और बड़े इंपॉर्टेंट है, चिंतामणि भी, भूषण और मतिराम तीनों ही। ये जटाशंकर है, इनका नाम कम सुनने को मिलता है। चारों कवि थे जिनमें प्रथम तीन तो हिंदी साहित्य में बहुत यशस्वी हुए। इनके पिता का नाम रत्नाकर त्रिपाठी था। कुछ दिन से यह विवाद उठाया गया है कि भूषण न तो चिंतामणि और मतिराम के भाई थे, न शिवाजी के दरबार में थे, पर इतनी प्रसिद्ध बात का जब तक पर्याप्त विरुद्ध प्रमाण न मिले तब तक वह अस्वीकार नहीं की जा सकती। चिंतामणि का जन्म काल संवत सोलह सौ छियासठ के लगभग और कविता काल संवत सत्रह सौ के आसपास ठहरता है। इनका कवि कुल कल्पतरु नामक ग्रंथ संवत सत्रह सौ सात का लिखा है। इम्पोर्टेंट है ये ग्रंथ। मैंने आपको कल जब हमने सामान्य परिचय पढ़ा था रीतिकाल का, जब भी इस ग्रंथ का नाम आया था और आपको नोट भी करवाया था, तो यहाँ पर उसका समय और लिख लीजिएगा, क्या है, संवत सत्रह सौ सात। याद रखिएगा संवत है, सन नहीं है। संवत सत्रह सौ सात का लिखा है। इनके संबंध में शिव सिंह सरोज में लिखा है कि ये बहुत दिन तक नागपुर में सूर्यवंशी भोसला मकरंद शाह के यहाँ रहे और उन्हीं के नाम पर छंद विचार नामक पिंगल का बहुत भारी ग्रंथ बनाया और काव्य विवेक, कविकुल कल्पतरु, काव्य प्रकाश, रामायण, ये पांच ग्रंथ इनके बनाए हुए हमारे पुस्तकालय में मौजूद है। अब यहाँ पर अगर चिंतामणि के ग्रंथ की बात करते हैं तो पांच ग्रंथ हमको यहाँ पर पढ़ने को मिलते हैं, कविकुल कल्पतरु, छंद विचार, काव्य विवेक, काव्य प्रकाश, रामायण, ये पांचों ही इंपॉर्टेंट और इनमें कविकुल कल्पतरु, काव्य विवेक और काव्य प्रकाश, ये तीन ग्रंथ तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो आप इनको एक जगह नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। इनकी बनाई रामायण कवित और नाना अन्य छंदों में बहुत अपूर्व है। बाबू रुद्र साई सोलंकी, शाहजहाँ बादशाह और जैनदी अहमद ने इनको बहुत दान दिया है। इन्होंने अपने ग्रंथ में कहीं कहीं अपना नाम मणिमाल भी कहा है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन अभी तक आया नहीं है एग्जाम में कि किस राइटर ने अपने आप को किस ग्रंथ में क्या कहते हैं अपने आप का नाम मणिमाल रखा है, तो याद रखिएगा चिंतामणि त्रिपाठी। इन्होंने अपने ग्रंथ में कहीं कहीं अपना नाम क्या कहा है, मणिमाल। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। ये आने वाले समय में क्वेश्चन ये हंड्रेड परसेंट बनेगा, तो आप इसको नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिएगा।
यहाँ पर ऊपर के विवरण से स्पष्ट है कि चिंतामणि ने काव्य के सब अंगों पर ग्रंथ लिखे। इनकी भाषा ललित और सानुप्रास होती थी। अवध के पिछले कवियों की भाषा देखते हुए इनकी ब्रजभाषा विशुद्ध दिखाई पड़ती है। विषय वर्णन की प्रणाली भी मनोहर है। ये वास्तव में एक उत्कृष्ट कवि थे। रचना के कुछ नमूने देखिए। अब यहाँ पर जो इनकी रचना के है कुछ नमूने यहाँ पर दिखाए गए हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है यही उदाहरत है तिनेजे। ये पहली जो दो लाइन है ये इम्पोर्टेंट है, आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। अब हम देखेंगे अपने अगले राइटर बेनी को। ये असनी के बंदी जन थे और संवत 1700 के आसपास विद्यमान थे। इनका कोई ग्रंथ नहीं मिलता, पर फुटकल कवित बहुत से सुने जाते हैं, जिससे ये अनुमान होता है कि इन्होंने नक्शिक और षट ऋतु पर पुस्तकें लिखी होगी। कविता इनकी साधारणतः अच्छी होती थी, भाषा चलती होने पर भी अनुप्रास युक्त होती थी। दो उदाहरण नीचे दिए जाते हैं। मैं आपको बता देती हूँ बेनी के बारे में जो हमको याद रखना है, इनकी ये पंक्ति पहली ये इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखनी है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अपने अगले राइटर को देखेंगे, महाराज जसवंत सिंह। मैं आपको बता देती हूँ ये राइटर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पढ़ना शुरू करते हैं। ये मारवाड़ के प्रसिद्ध महाराज थे, जो अपने समय के सबसे प्रतापी हिंदू नरेश थे, जिनका भय औरंगजेब को बराबर बना रहता था। इनका जन्म संवत सोलह सौ तिरासी में हुआ था। इम्पोर्टेंट है, आप याद रखिए। वे शाहजहाँ के समय में ही कई लड़ाइयों पर जा चुके थे। महाराज गज सिंह के ये दूसरे पुत्र थे और उनकी मृत्यु के उपरांत संवत सोलह सौ पचानवे में गद्दी पर बैठे। इनके बड़े भाई अमर सिंह अपने उद्धत स्वभाव के कारण पिता द्वारा अधिकारच्युत कर दिए गए थे। महाराज जसवंत सिंह बड़े अच्छे साहित्य मर्मज्ञ और तत्व ज्ञान संपन्न पुरुष थे। उनके समय में राज्य भर में विद्या की बड़ी चर्चा रही और अच्छे अच्छे कवियों और विद्वानों का बराबर समागम होता रहा। महाराज ने स्वयं तो अनेक ग्रंथ लिखे ही, अनेक विद्वानों और कवियों से न जाने कितने ग्रंथ लिखवाए। औरंगजेब ने इन्हें कुछ दिनों के लिए गुजरात का सूबेदार बनाया था। वहां से शाइस्ता खां के साथ ये छत्रपति शिवाजी के विरुद्ध दक्षिण भेजे गए थे। कहते हैं कि चढ़ाई में शाइस्ता खां की जो दुर्गति हुई वह बहुत कुछ इन्हीं के इशारे से। अंत में ये अफगानों को सर करने के लिए काबुल भेजे गए, जहां संवत 1745 में इनका परलोकवास हुआ। इसमें आपको इनका एक तो जन्म याद रखना होगा, मृत्यु याद रखनी होगी, और जो इनके बारे में कुछ कुछ पॉइंट आया है ना, जो मैंने यहाँ पर ये मार्क किया हुआ है, ये आपको थोड़ा ध्यान मतलब ध्यान से पढ़ते हुए चलना होगा, क्योंकि इसमें वो वाले क्वेश्चन बनते हैं इन राइटर के क्या सही था इनके बारे में क्या नहीं, तो इनमें से एक दो लाइन उठा के वे दे देते हैं एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट है।
ये हिंदी साहित्य के प्रधान आचार्यों में माने जाते हैं और इनका भाषा भूषण ग्रंथ अलंकारों पर एक बहुत ही प्रचलित पाठ्य ग्रंथ रहा है। इंपॉर्टेंट है, ये लाइन एग्जाम में पूछी जा चुकी है कि किस राइटर के विषय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है, तो याद रखिएगा महाराज जसवंत सिंह। अंदाजा आप ऐसे लगा लोगे जहाँ पर भाषा भूषण ग्रंथ का नाम आएगा तो आप समझ जाओगे किन का ग्रंथ है, जसवंत सिंह का, तो उन्हीं के बारे में ये लाइन होगी। इस ग्रंथ को इन्होंने वास्तव में आचार्य के रूप में लिखा है, कवि के रूप में नहीं, ये भी इम्पोर्टेंट है। पराग कथन में इस बात का उल्लेख हो चुका है कि रीति काल के भीतर जितने लक्षण ग्रंथ लिखने वाले हुए वे वास्तव में कवि थे और उन्होंने कविता करने के उद्देश्य से ही वे ग्रंथ लिखे थे, न कि विषय प्रतिपादन की दृष्टि से। पर महाराज जसवंत सिंह जी इस नियम के अपवाद थे। वे आचार्य की हैसियत से हिंदी साहित्य क्षेत्र में आए, कवि की हैसियत से नहीं। ये इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया ये पूरा ही पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है और इसमें एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, कोई सी भी लाइन देके पूछ सकते हैं किस ग्रंथ के विषय में बात हो रही है या किस राइटर के विषय में बात हो रही है, तो याद है आप रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। ये लाइन भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। वे आचार्य की हैसियत से हिंदी साहित्य क्षेत्र में आए, कवि की हैसियत से नहीं। उन्होंने अपना भाषा भूषण बिल्कुल चंद्रालोक की छाया पर बनाया और उसी की संक्षिप्त प्रणाली का अनुसरण किया। जिस प्रकार चंद्रालोक में प्रायः एक ही श्लोक के भीतर लक्षण और उदाहरण दोनों का सन्निवेश है, उसी प्रकार भाषा भूषण में भी प्रायः एक ही दोहे में लक्षण और उदाहरण दोनों रखे गए हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो ये भाषा भूषण है किस ग्रंथ के आधार पर लिखा गया है, चंद्रालोक के। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा आप लोग। आगे देखते हैं। इससे विद्यार्थियों को अलंकार कंठ करने में बड़ा सुविधा हो गया और भाषा भूषण हिंदी काव्य रीति के अभ्यासियों के बीच वैसा ही सर्वप्रिय हुआ जैसा कि संस्कृत के विद्यार्थियों के बीच चंद्रालोक। इंपॉर्टेंट है ये लाइन। भाषा भूषण बहुत छोटा सा ग्रंथ है। आगे अब हम देखेंगे, यहाँ पर आगे है भाषा भूषण के अतिरिक्त जो और ग्रंथ उन्होंने लिखे हैं वे तत्व ज्ञान संबंधी है, जैसे अपरोक्ष सिद्धांत, अनुभव प्रकाश, आनंद विलास, सिद्धांत बोध, सिद्धांत सार, प्रबोध चंद्रोदय नाटक। ये सब ग्रंथ भी पद्य में ही है। ये जो यहाँ पर एक ग्रंथ के नाम है ये सब किसके है, जसवंत सिंह के ये ग्रंथ है। पर जो इम्पोर्टेंट है, जो एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है वो भाषा भूषण ही पूछा जाता है, तो आप भाषा भूषण ज़्यादा याद रखेंगे, जिनसे पद्य रचना की पूरी निपुणता प्रकट होती है। पर साहित्य में जहाँ तक संबंध है वे आचार्य या शिक्षक के रूप में ही हमारे सामने आते हैं। अलंकार निपुणता की इनकी पद्धति का परिचय कराने के लिए भाषा भूषण के दोहे, दो दोहे नीचे दिए जाते हैं। यहाँ पर ये दो दोहे है, ये किसके है, जसवंत सिंह के ही यहाँ पर दोहे है। और किस ग्रंथ के है ये, भाषा भूषण के है, याद रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए।
ये दोहे चंद्रलोक के इन श्लोकों के स्पष्ट छाया है। यहाँ पर जो ऊपर जो ये दोहे बताए गए हैं, बोलते हैं कि जो चंद्रलोक में जो श्लोक है उन्हीं के अनुसार है, उन्हीं की छाया है। आ गया यहाँ पर ये टीकाई की बात होती है जो भाषा भूषण ग्रंथ पर लिखी गई। मैं आपको बता देती हूँ, रीतिकाल में जब भी किसी ग्रंथ पर टीका लिखी जाती है ना तो वो इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि रीतिकाल के ग्रंथ की सबसे अधिक टीकाएं लिखी गई है। जैसे बिहारी सतसई की भी आप देखेंगे बहुत सारी टीकाएं लिखी गई है। तो यहाँ पर भाषा भूषण ग्रंथ की तीन टीकाएं हैं जो इम्पोर्टेंट है। सबसे पहली है अलंकार रत्नाकर के नाम से है टीका, जो लिखी बंशीधर ने, कब लिखी? संवत सत्रह सौ बानवे में। दूसरी टीका किसने लिखी? प्रताप शाही ने। और तीसरी टीका लिखी गुलाब कवि ने भूषण चंद्रिका के नाम से। यानी भाषा भूषण ग्रंथ पर तीन टीकाएं मिलती है। पहली अलंकार रत्नाकर सत्रह सौ बानवे में संवत में लिखी गई, किसने लिखी? वंशीधर ने। दूसरी टीका लिखी प्रताप शाही ने। तीसरी लिखी गुलाब कवि ने, किस नाम से? Bhushan Chandrika. Very very important है, कंफ्यूज मत होना और इसको नोट जरूर कर लेना। होता क्या बुक में मार्क कर लिया फिर वो बुक में मार्क ही रह जाता है, पर आप इसको नोट कर लेना है, एग्जाम टाइम पे इसको रिवीजन करके जरूर जाना आप। आगे देखते हैं, अब हम अपने अगले राइटर को देखेंगे। यहाँ पर हम अपने पांचवें राइटर मंडन को देखेंगे। अभी तक हमने तीन राइटर पढ़े हैं। जो फोर्थ नंबर पर राइटर थे वे थे बिहारी लाल, जो मैं आपको कल की क्लास में करवाऊंगी क्योंकि वे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और वे थोड़े बड़े भी हैं, तो हम कल को आराम से क्लास में कर लेंगे। आज हम अपने जो हमारे अगले राइटर हैं पांचवें राइटर मंडन, उनको पढ़ना शुरू करते हैं। मैं आपको बता देती हूँ इसमें जो आपको इम्पोर्टेंट है सिर्फ मैं आपको वो बता देती हूँ। इनके जो ग्रंथ है वो आपको याद रखने होंगे मंडन के। रस रत्नावली, रस विलास, जनक पच्चीसी, जानकी जू का ब्याह, नैन पचासा। बस अब आपको इसमें क्या करना है, ये पांच ग्रंथ के नाम आपको याद रखने होंगे। अब हम अपने अगले राइटर की तरफ बढ़ते हैं। मतीराम इम्पोर्टेंट है, इसकी हमको लाइन बाय लाइन पढ़नी होगी। ये रीति काल के मुख्य कवियों में है और चिंतामणि तथा भूषण के भाई परंपरा से प्रसिद्ध है, जो कि हम पीछे भी पढ़ा, चिंतामणि, भूषण, मतीराम ये तीनों भाई थे। ये तिकवापुर में संवत सोलह सौ चौहत्तर के लगभग उत्पन्न हुए थे और बहुत दिनों तक जीवित रहे। ये बूंदी के महाराज भाव सिंह के यहाँ बहुत काल तक रहे और उन्हीं के आश्रम में अपना ललित ललाम नामक अलंकार का ग्रंथ संवत 1716 और 1745 के बीच किसी समय बनाया। याद रखेंगे मतीराम हेडिंग डाल लेंगे, वहाँ पे उनका ग्रंथ लिखेंगे ललित ललाम। और ये किस प्रकार का ग्रंथ है? ये अलंकार ग्रंथ है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है ललित ललाम किस प्रकार का ग्रंथ है, याद रखेंगे अलंकार संबंधी ये ग्रंथ है। और ये इन्होंने कहाँ पर लिखा था? महाराज भाव सिंह के यहाँ पर ये रहे थे और उन्हीं के आश्रम में इन्होंने ये लिखा था। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। फिर इनका दूसरा ग्रंथ है, इनका छंदसार नामक पिंगल ग्रंथ महाराज शंभुनाथ सोलंकी को समर्पित है। फिर इनका दूसरे ग्रंथ का नाम लिखेंगे छंदसार लिखेंगे। ये कैसा ग्रंथ है? पिंगल ग्रंथ है। और ये किसको समर्पित है? महाराज शंभुनाथ को। इनका परम मनोहर ग्रंथ रसराज किसी को समर्पित नहीं है। फिर तीसरा ग्रंथ लिखेंगे इनका रसराज और लिखेंगे किसी को समर्पित नहीं है।
एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मतिराम का कौन सा ग्रंथ किसी को समर्पित नहीं है, तो याद रखिएगा रसराज। इनके अतिरिक्त इनके दो ग्रंथ हो रहे हैं, साहित्य सार और लक्षण श्रृंगार। फिर फोर्थ नंबर पर साहित्य सार लिख लीजिएगा और फिफ्थ नंबर पर लक्षण श्रृंगार। शुरू के जो तीन ग्रंथ है, ललित ललाम, छंदसार, रसराज, ये तीनों ग्रंथ आपको इन पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख लेना और ये भी याद रखना है किसको समर्पित है किसको समर्पित नहीं है। आगे देखिए, बिहारी सतसई के ढंग पर इन्होंने एक मतिराम सतसई भी बनाई जो हिंदी पुस्तकों की खोज में मिली है। इसके दोहे सरसता में बिहारी के दोहों के समान ही है। आगे देखिए, ये पैराग्राफ भी इम्पोर्टेंट है। मतिराम की रचना सबसे बड़ी विशेषता यह है कि उसकी सरलता अत्यंत स्वाभाविक है, न तो उसमें भावों की कृत्रिमता है न भाषा की। भाषा शब्द आडंबर से सर्वथा मुक्त है। केवल अनुप्रास के चमत्कार के लिए अशक्त शब्दों की भर्ती कहीं नहीं है। जितने शब्द और वाक्य है वे सब भाव व्यंजना से ही प्रयुक्त है। इसमें आपको ये लाइन याद रखनी होगी, मतिराम की रचना की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि उसकी सरलता अत्यंत स्वाभाविक है, न तो उसमें भावों की कृत्रिमता है न भाषा की। यहाँ तक आपको इम्पोर्टेंट लगा लेना है। आगे देखिएगा, रीति ग्रंथ वाले कवियों ने इस प्रकार की स्वच्छ चलती और स्वाभाविक भाषा कम कवियों में मिलती है, पर कहीं कहीं वे अनुप्रास के जाल में बेतरह जकड़ी पाई जाती है। सारांश यह है कि मतिराम की सी रस स्निग्ध और प्रसादपूर्ण भाषा रीति का अनुसरण करने वालों में बहुत ही कम मिलती है। इस पैराग्राफ की पहली लाइन इंपॉर्टेंट है और आखिरी लाइन इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते आगे देखिए, भाषा के समान मतिराम के न तो भाव कृत्रिम है और न उनके व्यंजक व्यापार और चेष्टाएं। ये पैराग्राफ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इस पर लगा लीजिएगा, इसमें हर लाइन में क्वेश्चन बनता है। भावों को आसमान पर चढ़ाने और दूर की कोरी लाने के फेर में ये नहीं पड़े हैं। नायिका के विरहताप को लेकर बिहारी के समान इन्होंने मजाक नहीं किया है। इनके भाव व्यंजक व्यापारों की श्रृंखला सीधी और सरल है, बिहारी के समान चक्करदार नहीं। वचन वक्रता भी इन्हें बहुत पसंद नहीं थी। जिस प्रकार शब्द वैचित्र्य को ये वास्तविक काव्य से पृथक वस्तु मानते थे, उसी प्रकार ख्याल की झूठी बारीकी को भी। इनका सच्चा कवि हृदय था। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, पूछ लेंगे, इनका सच्चा कवि हृदय था आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस कवि के विषय में कहा है, तो याद रखिएगा मतीराम के। इंपॉर्टेंट है ये, एक एक लाइन की कोटेशन होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है और कंफ्यूज करने वाली भी होती है, तो इनको आप अलग से एक जगह नोट कर लीजिएगा। ये यदि समय की प्रथा के अनुसार रीति की बंधी लीकों पर चलने के लिए विवश न होते, अपनी स्वाभाविक प्रेरणा के अनुसार चलने पाते, तो और भी स्वाभाविक और सच्ची भाव विभूति दिखाते, इसमें कोई संदेह नहीं। भारतीय जीवन से छांट कर लिए हुए इनके मर्म स्पर्शी चित्रों में जो भाव भरे हैं वे समान रूप से सबकी अनुभूति के अंग हैं।
रसराज और ललित ललाम मतीराम के ये दो ग्रंथ बहुत प्रसिद्ध है, क्योंकि रस और अलंकार की शिक्षा में इनका उपयोग बराबर होता चला आया है। वास्तव में ये अपने विषय के अनुपम ग्रंथ हैं। उदाहरणों की रमणीयता से अनायास रसों और अलंकारों का अभ्यास होता चलता है। रसराज का तो कहना ही क्या है, ललित ललाम में भी अलंकारों के उदाहरण बहुत सरस और स्पष्ट है। इसी सरसता और स्पष्टता के कारण ये दोनों ग्रंथ इतने सक्रिय रहे है। रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़ और किसी कवि में मतिराम किसी चलती भाषा और सरल व्यंजना नहीं मिलती। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़ और किसी कवि में मतिराम किसी चलती भाषा और सरल व्यंजना नहीं मिलती। बिहारी की प्रसिद्धि का कारण बहुत कुछ वाक वैदग्ध्य है। दूसरी बात यह है कि उन्होंने दोहे कहे हैं, इसमें उन उनमें वह नाद सौंदर्य नहीं आ पाया, आ सका है जो कवित सवैये की लय के द्वारा संगठित होता है। मतिराम के कविता के कुछ उदाहरण नीचे दिए जाते हैं। अब यहाँ पर जो मतिराम की जो कविता है उनके कुछ उदाहरण दिए गए हैं। ये सबसे पहली जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है, पूछी जाती है, तो इस पर आप इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। आगे देखिएगा, आगे भी इनकी कुछ पंक्तियाँ हैं जो इम्पोर्टेंट है, आप इसको देख लीजिएगा। ये सब बुक में ही थी। अब हम अपने अगले राइटर को पढ़ना शुरू करेंगे जो कि है भूषण। वीर रस के प्रसिद्ध कवि चिंतामणि और मतिराम के भाई थे। हमने पीछे भी देखा चिंतामणि, मतिराम, भूषण, ये तीनों भाई थे। दो को हम पढ़ चुके पहले, चिंतामणि और मतिराम को, यहाँ पर भूषण को पढ़ेंगे, उन्हीं की बात यहाँ पर हो रही है। इनका जन्म काल संवत 1670 है, नोट कर लीजिएगा। चित्रकूट के सोलंकी राजा रुद्र ने इन्हें कवि भूषण की उपाधि दी थी। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि कवि भूषण की उपाधि इनको किसने दी थी, तो याद रखिएगा चित्रकूट के सोलंकी राजा रुद्र ने। सोलंकी राजा रुद्र नाम आपको याद रखना होगा। आगे तभी से ये भूषण के नाम से ही प्रसिद्ध हो गए। इनका असल नाम क्या था इसका पता नहीं। ये कई राजाओं के यहाँ रहे। अंत में इनके मन के अनुकूल आश्रयदाता जो इनके वीर काव्य के नायक हुए छत्रपति महाराज शिवाजी मिले। पन्ना के महाराज छत्रसाल के यहाँ भी इनका बड़ा मान हुआ। कहते हैं कि महाराज छत्रसाल ने इनकी पालकी में अपना कंधा लगाया था, जिस पर इन्होंने कहा था, शिवा को बखानऊ की बखानऊ छत्रसाल को। इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी जाता है कि किसने, किस राजा ने इनकी पालकी में अपना कंधा लगाया था, तो याद रखिएगा महाराज छत्रसाल ने। कंफ्यूज मत होना, महाराज शिवाजी लगाकर मत आना, महाराज छत्रसाल इसका आंसर होगा। ऐसा प्रसिद्ध है कि इन्हें एक छंद पर शिवाजी से लाखों रुपए मिले। इनका परलोकवास संवत सत्रह सौ बानवे में माना जाता है। रीतिकाल के भीतर श्रृंगार रस की प्रधानता रही। कुछ कवियों ने अपने आश्रयदाताओं की स्तुति में उनके प्रताप आदि के प्रसंग में उनकी वीरता का भी थोड़ा बहुत वर्णन अवश्य किया है, पर वह प्रथा पालन के रूप में ही होने के कारण ध्यान देने योग्य नहीं है। ऐसे वर्णनों के साथ जनता की हार्दिक सहानुभूति कभी नहीं हो सकती थी। पर भूषण ने जिन दो नायकों को अपनी कीर्ति को अपने वीर काव्य का विषय बनाया, वे अन्याय दमन में तत्पर हिंदू धर्म के संरक्षक दो इतिहास प्रसिद्ध वीर थे। इंपॉर्टेंट है। उनके प्रति भक्ति और सम्मान की प्रतिष्ठा हिंदू जनता के हृदय में उस समय भी थी और आगे भी बराबर बनी रही और बढ़ती गई। इसी से भूषण के वीर रस के उद्गार सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए। भूषण की कविता कवि कीर्ति संबंधी एक अविचल सत्य का दृष्टांत है। जिसकी रचना को जनता का हृदय स्वीकार करेगा, उस कवि की कीर्ति तब तक बराबर बनी रहेगी जब तक स्वीकृति बनी रहेगी। इंपॉर्टेंट है। यह आरपीएससी में एक कोटेशन जो कि तो आई भी हुई थी। क्या संस्कृत साहित्य में, क्या हिंदी साहित्य में हजारों कवियों ने अपने आश्रयदाता राजाओं की प्रशंसा में ग्रंथ रचे जिनका आज पता तक नहीं है। पुरानी वस्तु खोजने वाले को ही कभी कभी किसी राजा के पुस्तकालय में कहीं किसी घर के कोने में उनमें से दो चार इधर उधर मिल जाते हैं। जिस भोज ने दान दे देकर अपनी इतनी तारीफ कराई, उसके चरित्र काव्य भी कवियों ने लिखे होंगे, पर उन्हें आज कौन जानता है। शिवाजी और छत्रसाल की वीरता के वर्णनों को कोई कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता। वे आश्रयदाताओं की प्रशंसा की प्रथा के अनुसरण मात्र नहीं है। इन दो वीरों का जिस उत्साह के साथ सारी हिंदू जनता स्मरण करती है, उसी की व्यंजना भूषण ने की है। वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि है। इंपॉर्टेंट है ये लाइन एग्जाम में बहुत बार पूछी भी गई है कि किस विषय के, किस राइटर के बारे में ऐसा बोला गया, तो याद रखिएगा किसके बारे में, भूषण के बारे में बोला गया। वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि है। जैसा कि आरंभ में कहा गया है कि शिवाजी के दरबार में पहुंचने के पहले वे और राजाओं के पास भी रहे। उनके प्रताप आदि की प्रशंसा भी उन्हें अवश्य ही करनी पड़ी होगी, पर वह झूठी थी, इसी से टिक न सकी। पीछे भूषण को अपनी उन रचनाओं से विरक्ति ही हुई होगी। इनके शिवराज भूषण, शिवावाबनी, छत्रसाल दशक ये ग्रंथ ही मिलते हैं। इनके अतिरिक्त तीन ग्रंथ और कहे जाते हैं, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास, भूषण हजारा। आप नोट कर लीजिएगा भूषण के ग्रंथ, पहले शिवराज भूषण, शिवावाबनी, छत्रसाल दशक, ये तीनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और उसके बाद बाकी जो है इनके तीन ग्रंथ है, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास, भूषण हजारा। हाल ये तो नाम से ही समझ में आ जाएगा कि भूषण के हैं, भूषण उल्लास भी, दूषण उल्लास और हमारा जो आखिरी ग्रंथ है भूषण हजारा, ये भी आपको नाम से ही पता चल जाएगा। पर जो आपको बिल्कुल भूलने नहीं है तीन ग्रंथ, ये आपको तीनों के तीनों ग्रंथ याद रखने होंगे। आगे बढ़ते आगे देखेंगे। जो कविताएं इनकी प्रसिद्ध इतनी प्रसिद्ध है उनके संबंध में यहाँ यह कहना कि वे कितनी ओजस्विनी और वीर दर्पणपूर्ण है पिस मात्र होगा। यहाँ इतना ही कहना आवश्यक है कि भूषण वीर रस के ही कवि थे। इधर इनके दो चार कवित श्रृंगार के भी मिले हैं, पर वे गिनती के योग्य नहीं हैं। रीति काल के कवि होने के कारण भूषण ने अपना प्रधान ग्रंथ शिवराज भूषण अलंकार ग्रंथ के रूप में बनाया, पर रीति ग्रंथ की दृष्टि से अलंकार निरूपण के विचार से यह उत्तम ग्रंथ नहीं कहा जा सकता। लक्षणों की भाषा भी स्पष्ट नहीं है, उदाहरण भी कई स्थलों पर ठीक नहीं है। भूषण की भाषा में ओज की मात्रा तो पूरी है, पर वह अधिकतर अव्यवस्थित है। व्याकरण का उल्लंघन प्राय है और वाक्य रचना भी कहीं कहीं गड़बड़ है। इसके अतिरिक्त शब्दों के रूप भी बहुत बिगाड़े गए हैं, कहीं कहीं बिल्कुल दगंत के शब्द रखे गए हैं। पर जो कवित इन दोनों से मुख्य है वे बड़े ही प्रभावशाली है। कुछ उदाहरण नीचे दिए गए हैं। इंद्र जिम्मी जम पर वायु सु अम्ब पर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। किसकी पंक्ति है ये? भूषण की। यहाँ पर ये पूरा पंक्ति है, इसकी जो ये पंक्ति है शुरू की दो लाइन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है और बाद की जो इस पैराग्राफ की बाद की जो है पद, इसकी ये दोनों लाइन इंपॉर्टेंट है और ये सब भी भूषण के ही पंक्तियाँ हैं। आगे देखेंगे हम, आगे है ये वाली पंक्तियाँ, ये भी भूषण की इंपॉर्टेंट है। ये सब भूषण की पंक्तियाँ देख लीजिएगा आप लोग। अब हम अपने अगले राइटर की तरफ बढ़ते हैं जो कि है कुलपति मिश्र। ये इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि जो बिहारी लाल है रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि, उनके भांजे थे। ये आगरे के रहने वाले मथुर माथुर चौबे थे और महाकवि बिहारी के भांजे प्रसिद्ध हैं। इनके पिता का नाम परशुराम मिश्र था। कुलपति जी जयपुर के महाराज जयसिंह बिहारी के आश्रयदाता के पुत्र महाराज राम सिंह के यहाँ दरबार में रहते थे। इनके रस रहस्य का रचनाकाल कार्तिक कृष्ण ग्यारह संवत सत्रह सौ सत्ताईस है। इनका ये ग्रंथ इंपॉर्टेंट है कुलपति मिश्र का, पूछा जाता है रस रहस्य किसका ग्रंथ है, याद रखिएगा। अब तक इनका यही ग्रंथ प्रसिद्ध और प्रकाशित है, पर खोज में इनके निम्नलिखित ग्रंथ और मिले हैं। द्रोण पर्व, युक्ति तरंगिणी, नक्शिक श्रृंगार, संग्राम सार, रस रहस्य। अतः इनका कविता काल संवत 1724 और संवत 1743 के बीच ठहरता है। आपको जो याद रखना है, इनका ग्रंथ याद रखना है रस रहस्य। और इसमें भी एक बात और इम्पोर्टेंट है, वो बताते हैं रीतिकाल के कवियों में ये संस्कृत के अच्छे विद्वान थे। इनका रस रहस्य मम्मट के काव्य प्रकाश का छाया अनुवाद है।
ये इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जो ये पंक्ति है वो आपको याद रखनी होगी। यहाँ पर ये जो इम्पोर्टेंट है ये मैंने मार्क किया हुआ है, आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, हम अगले राइटर को देखेंगे। यहाँ पर ये जो है कुलपति मिश्र की ही बात है, ये जो इनका ये दोहा है ये इम्पोर्टेंट है, देख लीजिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं। आगे हम अगले राइटर हमारे सुखदेव मिश्र, इनके बारे में जो इम्पोर्टेंट है आपको इनके ग्रंथ याद रखने होंगे। जो यहाँ पर इनके ग्रंथ दिया उसमें भी फाजिल अली प्रकाश इनका बड़ा इम्पोर्टेंट है और रसार्णव, ये दो ग्रंथ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, देख लीजिएगा आप, नोट कर लीजिएगा। आ गया। अब हम अपने अगले राइटर को पढ़ते हैं, कालिदास त्रिवेदी, इंपॉर्टेंट है, पढ़ना शुरू करते हैं। ये अंतर्वेद के रहने वाले कान्यकुब्ज ब्राह्मण थे। इनका विशेष व्रत ज्ञात नहीं। जान पड़ता है कि संवत 1745 वाली गोलकुंडे की चढ़ाई में ये औरंगजेब की सेना में किसी राजा के साथ गए थे। इस लड़ाई का औरंगजेब की प्रशंसा से युक्त वर्णन इन्होंने इस प्रकार किया है। कालिदास का जम्बू नरेश कालिदास का जम्बू नरेश जोगजीत सिंह के यहाँ भी रहना पाया जाता है, जिनके लिए संवत सत्रह सौ में इन्होंने वर वधु विनोद बनाया। ये आप स्किप कर सकते हैं, इसमें जो इम्पोर्टेंट है इनका ये ग्रंथ है, यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। इन रचनाओं के अतिरिक्त इनका बड़ा संग्रह ग्रंथ Kalidas Hazara, very very important, बहुत दिनों से प्रसिद्ध चला आता है। इस संग्रह के संबंध में शिव सिंह सरोज में लिखा है कि इसमें संवत चौदह सौ इक्यासी से लेकर संवत सत्रह सौ छिहत्तर तक के 212 कवियों के 1000 पद संग्रहित हैं। कालिदास त्रिवेदी, इनका ग्रंथ कालिदास हजारा, और इसमें क्या है, इसमें 212 कवियों के 1000 पद संग्रहित है। ये इंपॉर्टेंट है, 212 कवि 1000 पद संग्रहित, ये आपको याद रखना है। बस इसमें ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, कालिदास त्रिवेदी, इनका ग्रंथ कालिदास हजारा, और इसमें 212 कवियों के 1000 पद संग्रहित हैं। और आगे पढ़ लेते हैं एक बार। कवियों के काल आदि के निर्णय में यह ग्रंथ बहुत ही उपयोगी है। इनके पुत्र कविंद्र और पौत्र दूल्हे भी अच्छे कवि हुए। आगे आगे देखेंगे हम, यहाँ पर जो काली कालिदास त्रिवेदी है उनके कुछ पद रखे गए हैं, इनका हम स्किप कर सकते हैं। आगे अब हम अपने अगले राइटर पढ़ेंगे राम। राम ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। एक तो इनका ग्रंथ है श्रृंगार सौरभ, एक है हनुमान नाटक भी कहीं कहीं इनका पाया जाता है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको श्रृंगार सौरभ याद रखना है और आपको ये दो पंक्ति याद रखनी है राम की। अब हम अगले राइटर को पढ़ना शुरू करेंगे जो कि है नेवाज। इनको हम पढ़ना शुरू करते हैं। ये अंतर्वेद के रहने वाले ब्राह्मण थे और संवत सत्रह सौ सैंतीस के लगभग वर्तमान थे। ऐसा प्रसिद्ध है कि पन्ना नरेश महाराज छत्रसाल के यहाँ ये किसी भगवत कवि के स्थान पर नियुक्त हुए थे, जिस पर भगवत कवि ने यह फप्ती छोड़ी थी, भली आजू कली करत हो छत्रसाल महाराज। शिव सिंह ने नेवाज का जन्म संवत सत्रह सौ उनतालीस लिखा है, जो ठीक नहीं जान पड़ता, क्योंकि इनके शकुंतला नाटक का निर्माण काल संवत सत्रह सौ है। इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो आपको याद रखना होगा, नेवाज और उनका ग्रंथ है शकुंतला नाटक, और उसमें एक ये लाइन, इन्होंने शकुंतला नाटक का आख्यान दोहा, चौपाई, सवैया आदि छंदों में लिखा। इसमें ये इम्पोर्टेंट है, जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने आपको मार्क कर दिया। आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे यहाँ पर ये नेवाज के ही दो पंक्ति दी हुई है, जिनमें जो ये बाद वाली लाइन है ये दोनों इम्पोर्टेंट है। कहाने प्यारे त्यारे लिए सिगरे ब्रज को हसीबो सहती है। और दूसरा यहाँ पर ये भी इम्पोर्टेंट है, बाबरी जो पे कलंक लम्यो तो निशंक है ही क्यों नहीं अंग लगावती। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले राइटर को देखेंगे, श्रीधर। श्रीधर के बारे में जो इम्पोर्टेंट है, इनका ग्रंथ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जंगनामा, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। पहली बात तो देख लो श्रीधर का नाम या तो श्रीधर या मुरलीधर, इनका ग्रंथ जंगनामा। और इसमें क्या है, इसमें फर्रुखसियर और जहांदार के युद्ध का वर्णन है। तीन पॉइंट याद रखने हैं, श्रीधर का दूसरा नाम मुरलीधर, श्रीधर का ग्रंथ जंगनामा, और उसमें कई का वर्णन है, फर्रुखसियर और जहांदार के युद्ध का वर्णन है। पूछा जा सकता है जंगनामा में किसके युद्ध का वर्णन है, और ऑप्शन दे देगा आपको तीन चार, या पूछा जा सकता है किस ग्रंथ में फर्रुखसियर और जहांदार के युद्ध का वर्णन है। तो आपको दोनों तरीके से ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आगे अब हम देखेंगे सुरती मिश्र, इनको पढ़ते हैं। ये आगरे के रहने वाले कान्यकुब्ज ब्राह्मण थे। जैसा कि इन्होंने स्वयं लिखा है, सुरती मिश्र कनौजिया नगर आगरे बास। इन्होंने अलंकार माला संवत सत्रह सौ छियासठ में और बिहारी सतसई की अमर चंद्रिका टीका संवत सत्रह सौ चौरानवे में लिखी। ये इंपॉर्टेंट है और इनका ये इसीलिए ही फेमस है क्योंकि इन्होंने बिहारी सतसई की टीका लिखी थी। किस नाम से लिखी थी? अमर चंद्रिका के नाम से लिखी थी संवत सत्रह सौ चौरानवे में सुरती मिश्र ने। अतः इनका कविता काल विक्रम के अठारहवीं शताब्दी का अंतिम चरण माना जा सकता है। ये नसरुल्लाह खान नामक सरदार के यहाँ दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के दरबार में आया जाया करते थे। इन्होंने बिहारी सतसई, कवि प्रिया और रसिक प्रिया पर विस्तृत टीकाएं रची है, जिनसे इनके साहित्य ज्ञान और मार्मिकता का अच्छा परिचय मिलता है। टीकाएं ब्रजभाषा गद्य में है। याद रखिएगा, टीकाएं कौन सी भाषा में? ब्रजभाषा गद्य में। इन टीकाओं के अतिरिक्त इन्होंने वैताल पंचविंशति का ब्रजभाषा गद्य में अनुवाद किया और अग्रलिखित रीति ग्रंथ रचे हैं। यहाँ पर जो आगे लिखे ग्रंथ मिलते हैं इनकी बात हो रही है। इसमें जो आपको इम्पोर्टेंट है, एक तो इनका ग्रंथ अलंकार माला याद रखना है, दूसरा इन्होंने अमर चंद्रिका के नाम से बिहारी सतसई की टीका लिखी थी। और ये देख लेते हैं जो अलंकार माला की रचना इन्होंने भाषा भूषण के ढंग पर की है। इसमें भी लक्षण और उदाहरण प्राय एक ही दोहे से मिलते हैं। जो इनका ग्रंथ है अलंकार माला, उसकी रचना किसके ढंग पर किया है? भाषा भूषण, जो कि हम पीछे ही पढ़कर आए। और इनकी ये जो पंक्तियाँ है ये इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे अब अगले राइटर है कविंद्र उदयनाथ। इनमें कोई खास ये इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ ये याद रखना है ये कालिदास त्रिवेदी के पुत्र थे जो हम पीछे पढ़ कर आए, और इनका एक ग्रंथ रस चंद्रोदय। ये दो पॉइंट आपको कविंद्र के बारे में याद रखना है, कविंद्र या इनका दूसरा नाम है उदयनाथ। आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे हम जो हमारे अगले राइटर है श्रीपति, इनको पढ़ना शुरू करते हैं। ये कालपी के रहने वाले कान्यकुब्ज ब्राह्मण थे। इनको इन्होंने संवत सत्रह सौ सतहत्तर में काव्य सरोज नामक रीति ग्रंथ बनाया। इंपॉर्टेंट है काव्य सरोज। इसके अतिरिक्त इनके निम्नलिखित ग्रंथ और है, कवि कल्पद्रुम इंपॉर्टेंट है, रस सागर, अनुप्रास विनोद इंपॉर्टेंट, विक्रम विलास, सरोज कलिका, अलंकार गंगा। इसमें जो इम्पोर्टेंट है काव्य सरोज, कवि कल्पद्रुम, अनुप्रास विनोद, ये तीनों पर आप वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेना। आगे इसमें जो कोटेशन है, इनकी दो कोटेशन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो ये कोटेशन, काव्यांगों का निरूपण जिस स्पष्टता के साथ इन्होंने किया है उससे इनकी स्वच्छ बुद्धि का परिचय मिलता है, इंपॉर्टेंट है। यदि गद्य में व्याख्या की परिपाटी चल गई होती तो आचार्यत्व ये और भी अधिक पूर्णता के साथ प्रदर्शित कर सकते थे। दास जी में चु दास जी तो, तो इनके बहुत अधिक ऋणी हैं। उन्होंने इनकी बहुत सी बातें जो कि तो अपने काव्य निर्णय में चुपचाप रख ली है। कि इन्होंने भिखारी दास ने, भिखारी दास का ग्रंथ है काव्य निर्णय, हमने कल भी पढ़ा था, इनका ग्रंथ था काव्य निर्णय, उसी की बात हो रही है। कहते हैं कि दास जी तो इनके बहुत अधिक ऋणी है, इन्होंने उनकी इनकी बहुत सी बातें जो कि तो अपने काव्य निर्णय में चुपचाप रख ली है। आचार्यत्व के अतिरिक्त कवित्व भी इनमें उच्च कोटि का था। इंपॉर्टेंट कोटेशन है, याद रखिएगा। रचना विवेक इनमें बहुत ही जागृत और रुचि अत्यंत परिमार्जित थी। इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया, आप यहाँ से ये थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिएगा, इम्पोर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे ये श्रीपति की पंक्तियाँ है, इनको हम स्किप कर सकते हैं, इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे अगले राइटर है बीर। बीर के बारे में हमको सिर्फ एक याद रखना है, इनका ग्रंथ कृष्ण चंद्रिका, बीर और उनका ग्रंथ कृष्ण चंद्रिका याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले राइटर है कृष्ण कवि। कृष्ण कवि ये कौन है? ये बिहारी के पुत्र थे, वे उन्हीं की बात हो रही है। ये माथुर चौबे और बिहारी के पुत्र प्रसिद्ध है। इनके बारे में जो इम्पोर्टेंट है एक कोटेशन ये याद रखनी होगी। इनकी भाषा सरल और चलती है तथा अनुप्रास आदि की ओर बहुत कम झुकी है। दोहों पर जो सवैये इन्होंने लगाए हैं उनसे इनकी सहृदयता, रचना कौशल और भाषा का अधिकार अच्छी तरह प्रमाणित होता है। इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस लाइन को पढ़कर हम बिहारी की तरफ भी जा सकते हैं, किसी और राइटर की तरफ। तो याद रखिएगा ये कृष्ण कवि की बात हो रही है, और कृष्ण कवि कौन थे? बिहारी के पुत्र थे। आगे आगे देखेंगे हम यहाँ पर एक कृष्ण कवि के ही उदाहरण है। दो उदाहरण ये इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले ये पंक्ति और फिर उसके बाद ये। आगे बढ़ते हैं। आगे अब रसिक सुमति, ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ इनका एक ग्रंथ है जो हमको याद रखना होगा, अलंकार चंद्रोदय। मैंने आपको पहले बताया था जो कुछ राइटर रीतिकाल में ऐसे हैं जो हमें लाइन बाय लाइन पढ़ने होंगे और कुछ ऐसे हैं जिनके बारे में हमें एक एक दो दो पॉइंट याद रखने होंगे। तो ये रसिक सुमति है, इनका एक ग्रंथ है अलंकार चंद्रोदय जो हमको याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं। गंजन, इनकी इनके बारे में कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको हम स्किप कर सकते हैं। अगले राइटर देखेंगे, अगले राइटर है अली मुहिम खां प्रीतम। इनको एक बार पढ़ लेते हैं, एक दो पॉइंट है जो मैं आपको बता दूंगी, इंपॉर्टेंट है। ये आगरा के रहने वाले थे। इन्होंने संवत सत्रह सौ सतासी में खटमल बाईसी नाम की हास्य रस की एक पुस्तक लिखी। इंपॉर्टेंट है ये पुस्तक, आप याद रखना। और ये भी याद रखना ये कैसी थी, हास्य रस की पुस्तक थी। इस प्रकरण के आरंभ में आ गया है कि रीति काल में प्रधानता श्रृंगार रस की रही, यद्यपि वीर रस लेकर भी रीति ग्रंथ रचे गए, पर किसी और रस को अकेला लेकर मैदान में कोई नहीं उतरा। यह हौसले का काम हजरत अली मुहिब खां साहिब ने कर दिखाया। इसलिए मैंने आपको पढ़ा, क्योंकि क्या है रीतिकाल में श्रृंगार रस की तो प्रधानता रही, पर कई कई वीर रस भी मिला, पर हास्य रस कहीं नहीं मिलता। एकमात्र ये राइटर है जिन्होंने हास्य को अपना प्रधान रस बनाया। और ये बुक है खटमल बईसी, इसका याद रखेंगे, ये हास्य रस पर लिखी गई पुस्तक है। इस ग्रंथ का साहित्यिक महत्व कई पक्षों में दिखाई पड़ता है। हास्य आलंबन प्रधान रस है। इसमें ये इतना ही इम्पोर्टेंट था। ये भी इसलिए इम्पोर्टेंट था क्योंकि इन्होंने एक अलग तरह का रस का वर्णन किया है रीति काल में। श्रृंगार और वीर रस की बजाय इन्होंने हास्य रस को प्रधानता दी, इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। इनकी पुस्तक याद रखिएगा खटमल बाईसी, और किस पर थी ये, हास्य रस पर। तो यहाँ पर आज हम मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बाईस राइटर करवाऊंगी शुरू के, वे कंप्लीट हो जाते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ, हमने बिहारी और देव को स्किप किया था, जो कि मैं आपको कल पढ़ाऊंगी। कल मैं आपको बिहारी, देव, भिखारी दास, सिर्फ ये तीन राइटर करवाऊंगी, क्योंकि ये तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इनको एक अलग से वीडियो में करवाऊंगी। और फिर हम परसों को अपने बाकी के राइटर पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि सत्तावन राइटर है। जैसा कि मैंने आपको आज पढ़ाया, जो इम्पोर्टेंट थे उनकी लाइन बाई लाइन पढ़ाई, और जो इम्पोर्टेंट नहीं थे, जिनके बारे में तीन चार पॉइंट इंपॉर्टेंट थे, वे मैंने आपको नोट करवा दिया, आपको बता दिया किस राइटर की ये रचना इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही हम धीरे धीरे अपना रीतिकाल कंप्लीट कर लेंगे। देखिए रीतिकाल थोड़ा बड़ा है तो टाइम तो इसमें लगेगा और थोड़ा आपको धैर्य भी रखना होगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपका कोई डाउट है या तो आप मुझे वीडियो में ही कमेंट कर देना, या फिर मेरी ईमेल आईडी यहाँ पर मैंने दी हुई है, इस पर भी आप मुझको ईमेल कर देना, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए मेरी सभी क्लास की पीडीएफ लेने के लिए, और आप इंस्टा पर भी मुझको फॉलो कर सकते हैं। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। अगर आप कमेंट कर कर बताते हैं तो थोड़ा हौसला भी बढ़ता है कि हाँ आपको वीडियो पसंद आ रही है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।